मनुशी के जीवन में कई ऐसी बिमारी होती है चुकि बहुत ही खतरनाक होते हैं और उनकी लक्षण अगर पहले से ही पता चल जाए तो ये स्वास्थ के लिए काफी अच्छा होता है इससे इंसान उस बिमारी का इलाज जल्द ही करवा लेता है तो वहीं आज हम अपने इस रिपोर्ट में पेट के अलसर के बारे में बताएंगे इसके साथ ही इससे बचने के उपाए भी बताएंगे आपको बतादे कि पेट का अलसर बहुत तकलीफ देता है पेट के अलसर में पेट में चाले हो जाते हैं और इससे घाओ भी हो जाते हैं अल्सर की समस्या अनेमित दिन चल रहा और गलत खान पान के कारण होता है पेट के अल्सर का रोग काफी काफी इसके साथ ही आपको बता दे कि अल्सर शरीर के अंदर छोटी आत के शुरुवाती स्थान या म्यूकल जिल्ली पर होने वाले चाले या घाव होते हैं अल्सर का प्रमुक कारण पेट में एसिड बढ़ना होता है चाय, कौफी, सिग्रेट वा शराब आधिक सेवन करने से अल्सर होता है तो वहीं आपको अल्सर होने की कुछ लक्षडों के बारे में हम बताने जा रहे हैं ये लक्षड हैं जिससे कि इन लक्षडों से अल्सर के गुडों का पता भी लगाया जा सकता है जैसे कि जब पेट के उपरी भाग में दर्द होने लगता है तो पेट में छाले होने लगते हैं और पेट में काफी दर्द भी होने लगता है इसके साथ ही जब हम कुछ खाते हैं तो अमासे में हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनता है इससे ही भोजन का पाचन होता है। कभी-कभी बधहजमी के कारण एसीड उपर की और आहार नली में चला जाता है। इससे जलन होने लगती है। इसके साथ ही आपको बता दें कि खून की उल्टी होना भी ऑलसर का लक्षण होता है। इसके साथ ही acidity का reflection होना भी अलसर का ही लक्षण है इसमें सीनी में दर्द की शिकायत होने लगती है तो आईए इससे बचने के लिए कुछ उपाय बताते हैं इससे बचने के लिए गुडहल के लाल फूलो को पीस कर पानी के साथ इसका सरवत बना कर पीना चाहिए तो वहीं गाय के दूद में हलदी की कुछ मात्रा मिलाकर रोजना पीने से भीस का बेहत फाइदा होता है वहीं बेल का जूस या बेल पत्र को पीस कर इसे पानी में घूल कर बना कर पीना चाहिए इसके साथ ही बादाम को रात भर पानी में भूगो कर सुबह से चबाते हुए खाने से अलसर की बिमारी दूर होती है